आपके कर्म ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के हजारों इंसान है, धर्म केवन कर्म से होता है, कर्म के बिना धर्म की कोई परिभाशा ही नहीं है, जीवन में कभी भी किसी से अपनी तुन्ना मत कीजिए, आप जैसे हैं, सर्वश्रेष्ट हैं, बुरे कर्म करने नहीं बनता जाता है वो धिमान व्यक्ति को समाज कल्यान के लिए बिना आसकती के काम करना चाहिए स्वार्थ संसार का एक ऐसा कुआ है जिसमें गिरकर निकल पाना बड़ा कठिन होता है सेहत के लिए योग और किसी की जरूरत पर सहयोग दोनों से ही जीवन बदलता है आत्मज्यान की तलवार से काट कर अपने हरदय से अज्यान के संदे को अलग कर दो दुष्ट लोग अगर समझाने मात्र से समझ जाते तो यकीन मानों महाभारत कभी ना होता मनुष्य अपने विश्वास से मिर्मित होता है जैसा वो विश्वास करता है जैसा वो बन जाता है मान, अपमान, लाग, फानी, खुश हो जाना या दुखी हो जाना यह सब मन की शरारत है जिसे तुम अपना समझकर मघण हो रहे हो बस यही प्रसनता तुम्हारे दुभब का कारण है उस इंसान का मंजिल से भ्रतक जाना तै हैं जिसकी संग्दत में नकारात्मत लोग रहते हैं प्रेम सदैप माफी मानना पसंद करता है और अहंकार सदैप माफी सुनना पसंद करता है। सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा मत बनो मैं आपको बाहर से नहीं बल्कि भीतर से जानता हूँ। जो इस लोग में अपने काम की सफलता की कामना रखते हैं। वे देवताओं का पूजन करें, व्यक्ति जो चाहे बन सकता है, यदि विश्वास के साथ इच्छित वस्तू पर लगातार चिंतन करें, शब उतने ही बाहर निकालने चाहिए, जिने वापिस भी लेना पड़े तो खुद को तकलीफ न हो, परायों को अपना बनाना उतना मु झामरता चाहिए रिश्टों को निभाने के लिए छल कपड़ से तो सिर्फ महाभारत रची जाती है, यदि आप किसी के साथ मित्रता नहीं कर सकते हैं सो उसके साथ शत्रुता भी नहीं करना चाहिए, मनश का जीवन केवन उसके कर्मों पर चलता है जैसा कर्म होता है वैसा उसका जीवन होता है मन अशान हो तो उसे नियंत्रित करना कठिन है लेकिन अभ्रास से इसे वर्ष में किया जा सकता है